Hello everyone, welcome to study session. We are going to study about history of bacteriology, that is a part of plant pathology, जिसका हमने फ़र्स्ट पार्ट ऑलरेडी पढ़ लिया है। दैट इज़ कौन सा पार्ट पढ़ा है हमने? उसका पार्ट पढ़ा है हमने हिस्ट्री ऑफ़ प्लांट पैथोलॉजी। और सेकंड पार्ट की बात करें तो सेकंड पार्ट आ जाता है आपके पास हिस्ट्री ऑफ़ Bacteriology. इसमें बैक्टीरिया का क्या क्या काम था और इसमें कौन कौन से साइंटिस्ट इन्वॉल्व थे, इसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। अगर हम फ़र्स्ट की बात करें, आपके पास पहले आ जाते हैं Anton von Leeuwenhoek. Anton von Leeuwenhoek क्या थे? क्लोथ मर्चेंट थे जो कि हॉलैंड में रहते थे। उन्होंने क्या डेवलप किए? मैग्नीफाइंग ग्लासेस को उन्होंने डेवलप किया, जो कि फर्दर किसमें हेल्प हुआ? माइक्रोस्कोप की डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा। ठीक है, अगर हम फर्दर बात करें, उन्होंने डिस्कवर किए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, कौन कौन से? बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, एल्गी, और name them as a little animalcules. ठीक है, he is regarding as a father of bacteriological word. अगर हम नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट आ जाता है आपका लुइस पाश्चर, जिन्होंने क्या किया, उन्होंने प्रूव की जर्म थ्योरी और उनको टर्म कौन कौन से कॉइन की उन्होंने एरोबिक होते हैं और एनारोबिक ऑर्गेनिजम्स कौन से होते हैं। उन्होंने प्रूव किया फर्मेंटेशन कैसी है और कौन सी प्रोसेस में और उसमें क्या क्या स्टेप्स होते हैं, और उन्हें पाश्चराइजेशन के बारे में भी बताया। और उन्होंने एक वैक्सीन डेवलप की, वो कौन सी थी? रेबीज डिजीज के अगेंस्ट जो वैक्सीन है उन्होंने वो डिस्कवर की। अगर हम बात करें, उनको रिगार्ड किया जाता है as a father of microbiology. अगर हम नेक्स्ट की बात करें, that is Robert Koch 1876, उन्होंने प्रूव किया जो एंथ्रेक्स डिजीज है कैटल्स में होता है, ठीक है, वो कॉज किसने किया आपके पास? बैक्टीरियम बैसिलस एंथ्रेक्सिस ने। उन्होंने पॉस्टुलेट्स दिए, जिसको क्या कहा, कोच पॉस्टुलेट्स का, या उसको रूल्स भी बोल सकते हैं, जो उन्होंने पैथोजेनिसिटी को प्रूव करने के लिए यूज किए। ये फोर पॉस्टुलेट्स थे जिसके बारे में हम फर्दर पढ़ने वाले हैं। उन्होंने बताया कि जो यूज जेलेटिन का यूज होता है एज अ सॉलिडिफाइंग एजेंट भी यूज हो सकता है। ठीक है, उन्होंने कहा जो आपके पास ट्यूबरक्लोसिस डिजीज है, किसने कॉज किया है, उसकी पूरी साइकिल के बारे में इन्होंने ये भी एक्सप्लेन किया। ठीक है, उन्होंने उन्हें father of medical bacteriology consider किया गया, उनको रिगार्ड दिया गया फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजिकल टेक्निक्स। अगर हम फर्दर बात करें, आपका फोर पॉस्टुलेट्स आ जाते हैं कोच के पॉस्टुलेट्स, जो कि पहला पॉस्टुलेट है उन the suspected micro organisms must be present in every diseased host. जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म सस्पेक्ट हुआ है, निकाला है, वो उस प्लांट में प्रेजेंट होना चाहिए जिसमें उसने डिजीज कॉज किया है। ठीक है, कोई भी प्लांट है उसमें अगर डिजीज हुआ है तो जो उसका कॉजल एजेंट है वो उसमें प्रेजेंट होना चाहिए। तो ये पहला पॉस्टुलेट आ जाता है आपके पास। दूसरा पॉस्टुलेट कहता है the suspected causal agent must isolate from a diseased host and grown in a pure culture. तो जो सस्पेक्टेड प्लांट है आपके पास जिसमें डिजीज हुआ है, उससे वो प्लांट का जो एजेंट है, कॉजुअल एजेंट जो उसमें डिजीज कॉज कर रहा है, उसको निकालते हैं और उसको कहाँ ग्रो करते हैं, एक प्योर कल्चर में उसको ग्रो करते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट आपका पोस्टुलेट आ जाता है the specific disease must be produced when a pure culture of suspected causal agent is inoculated into a healthy susceptible host. अब क्या कहते हैं वो जो स्पेसिफिक डिजीज है आपके पास, ठीक है, वो प्रोड्यूस तब होता है जब उस प्योर कल्चर से उस एजेंट को निकालते हैं जो कैजुअल एजेंट था, जो अपने पुराने वाले होस्ट से निकाला था, उस कैजुअल एजेंट को प्योर कल्चर से निकालते हैं और एक न्यू हेल्दी प्लांट में डालते हैं, ठीक है, और उसको वो कैरी करता है वो हेल्दी प्लांट। उसके बाद फोर्थ पोस्टुलेट क्या कहता है आपके पास, the same causal agent must be recovered again from the experimentally inoculated and infected host. तो वही कैजुअल एजेंट रिकवरी शो करता है उस नए हेल्दी प्लांट में, उससे उसको निकाला जाता है और एक्सपेरिमेंटली देखा जाता है कि वो सेम है कि नहीं है, और उसने देखा जाता है कि इन्फेक्ट किस तरह से उसी तरह से किया है जैसे पिछले वाले प्लांट को उन्होंने क्या किया था, अफेक्ट किया था। तो ये आपको फोर पोस्टुलेट आ जाते हैं। अगर हम फर्दर बात करें टीजे बरिल की, 1878 उन्होंने बताया कि फायर ब्लाइट ऑफ एप्पल होती है जो और पियर होती है जो, वो कॉज किसके द्वारा होती है, एक बैक्टीरियम के द्वारा कॉज होती है। उसका नाम क्या बताया उन्हें, अरविनिया एमाइलोवोरा, ठीक है। उन्होंने क्या शो किया, जो बैक्टीरिया है वो प्लांट में भी डिजीज कॉज करता है, फर्स्ट टाइम उन्होंने ये शो किया, ठीक है। अगर हम फर्दर बात करें ई एफ स्मिथ की 1900, उन्होंने फाइनल प्रूफ दिया कि जो बैक्टीरिया है वो भी प्लांट डिजीजेस कॉज करता है। अगर हम फर्दर बात करें, उन्होंने स्टडी किया wilt of cucumber and crown gall of apple, जो कि दोनों कॉज करता है, बैक्टीरिया कॉज करता है। और नेक्स्ट जो फोर्थ पोस्टुलेट हमने कोच का पढ़ा वो भी ई एफ स्मिथ द्वारा ही दिया गया था। अगर हम बुक्स की बात करें, उन्होंने कौन-कौन सी बुक लिखी है, तो पहली बुक उन्होंने लिखी है वो है बैक्टीरियल डिजीज ऑफ प्लांट्स। इस बुक में उन्होंने बताया जो एक बैक्टीरिया का रिलेशन किस तरह से प्लांट से होता है और उसके डिजीज से होता है, ठीक है। और उनको फादर ऑफ, अ, फाइटोबैक्टीरियोलॉजी भी कहा गया। उन्होंने ये डेमोन्स्ट्रेट भी किया जो कि हम बडिंग करते हैं या फिर हम ग्राफ्टिंग करते हैं उससे भी डिजीज स्प्रेड होते हैं। कौन से डिजीज होते हैं? ट्रांसमिशन ऑफ प्लांट वायरस। एक वायरस दूसरे प्लांट में जाता है किस वजह से, जैसे ग्राफ्टिंग होती है, किसी ने किसी वायरस वाले प्लांट से ग्राफ्टिंग की गई या फिर बड निकाले गए और नए प्लांट में डाले गए, तो वो क्या होगा, वायरस एक जगह से दूसरी तरह चला जाएगा, ठीक है। इस तरह से वो इन्फेक्शन शो करेगा। अगर हम फर्दर बात करें सिक्स की, आपके पास आ जाता है वॉल्टर एंड फ्राउ हैसी की बात करें, उन्होंने बताया 1881 में, उन्होंने बताया कि अगर अगर का यूज भी किया जा सकता है as a solidifying agent in media, ठीक है। आर जे पेट्री की बात की जाए तो उन्होंने डेवलप किया पेट्री प्लेट्स के बारे में। अगर आप लैब में काम करते हैं, आपने ऑलरेडी पेट्री डिश के बारे में सुना होगा, तो इसके डिस्कवरी आर जे पेट्री ने की थी और उनके नाम में ही इनको पेट्री डिश कहा जाता है या पेट्री प्लेट्स कहा जाता है। तो ये सर्कुलर प्लेट्स होती है जिसमें मीडिया को, अ, रखा जाता है, ठीक है।
अगर हम दो एन इशी की बात करें 1967 उन्होंने डिस्कवर किया जो माइक्रोप्लाज्म लाइक ऑर्गेनिज्म होते हैं एमएलओ वो कॉज करते हैं कौन सा येलो टाइप डिजीज कॉज करते हैं, किसमें? Mulberry dwarf aster yellows in plants ठीक है? अगर हम फर्दर बात करें इशी की, उन्होंने रिपोर्ट किया जो टेट्रासाइक्लिन होता है वो किसमें यूज़ हो सकता है आपके पास? मैनेजमेंट में यूज़ हो सकता है। अगर हम फर्दर नाइन्थ की बात करें, आपका कौन आ जाएँगे? डेविस आ जाएँगे और वॉर्ली आ जाएँगे जेई 1972 उन्होंने क्या डिस्कवर किया फ़र्स्ट टाइम की जो स्पायरोप्लाज्मा है, वो कहाँ देखने को मिलता है? इन कॉर्न स्टंट डिज़ीज़ अगर हम नेक्स्ट की बात करें, आपका Windoser L M and Black Elm की बात करें, उन्होंने ऑब्जर्व किया अकरेंस ऑफ़ किसकी? Rickettsia like organisms that is R L O in a clover club leaf disease ठीक है? तो ये आपका कंसेप्ट खत्म हो जाता है। इसमें क्या जाता है? हिस्ट्री ऑफ़ Bacteriology अगर हम नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करें नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ़ वायरोलॉजी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन इससे कई आए गए हैं। तो अगर आपने ट्वेल्व मार्क्स पूरे कंप्लीट करने हैं तो आपको कुछ पार्ट आपको जो हमारा फ़र्स्ट पार्ट है, कौन सा? हिस्ट्री ऑफ़ प्लांट पैथोलॉजी वो लिखना पड़ेगा, थोड़ा सा Bacteriology का पार्ट लिखना पड़ेगा, थोड़ा वायरोलॉजी का, और थोड़ा सा अगर आपको पूरे ट्वेल्व मार्क्स कवर करने हैं तो इंडियन पैथोलॉजी के बारे में भी आपको लिखना पड़ेगा, जो कि हमारा लास्ट पार्ट होगा। So thank you so much for watching my video and please do like share and subscribe my channel. अब हम नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं, जिसमें कि मैं क्या बताऊँगी आपको हिस्ट्री ऑफ़ वायरोलॉजी के बारे में हम डिस्कस करेंगे।